अध्याय दो, ग्रामीण जीवन यापन के स्वरूप। आपके घर में उपयोग होने वाली खाद्य सामग्री किन माध्यमों से प्राप्त होती है? खाली स्थान को हाँ या ना में भरे। गेहूँ, मक्का, चावल, यही सब। स्टार्ट करते हैं आगे चैप्टर। मुर्गी पालन, चाय नाश्ते की दुकान। अपने समाज में मौजूद अनेक तरह की विविधताओं के विशेष विविधताओं के विषय में जाना आपने। भारत गाँव का देश है। यहाँ लगभग छः लाख से भी अधिक गाँव हैं। यदि आप अपने आस पड़ोस पर नज़र डालेंगे तो पाएँगे कि लोगों के जीवन यापन संबंधी कार्यों में विभिन्नता पाई जाती है। इस पाठ में हम देख, देखेंगे कि लोगों के पास जीवन यापन के समान अवसर है या नहीं। साथ ही यह भी जानेंगे कि ग्रामीण जीवन यापन की स्थितियाँ एक दूसरे से कितनी मिलती है या अलग है, उन्हें किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। बिहार के बक्सर ज़िले के राजपुर गाँव राजपुर गाँव है, बक्सर ज़िले में। गाँव के मुख्य गली तथा सड़क बाज़ार की तरह दिखता है। वहाँ पर आपको तरह तरह की छोटे बड़ी दुकानें दिखेंगी। चाय नाश्ते की दुकान के बगल में एक परिवार रहता है जो अपने घर में ही लोहे की चीज़ें बना, चीज़ें बनाने का काम करता है। उसके नज़दीक ही साइकिल मरम्मत की दुकान है। गाँव के कुछ परिवार कपड़े धोकर अपनी आजीविका चलाते हैं। ज़्यादातर परिवार खेती से अपनी आजीविका चलाते हैं। यहाँ का मुख्य रूप से गेहूँ, चना, अरहर, मसूर की खेती होती है। इसके अतिरिक्त यहाँ पर आम और अन्य मौसमी फ़सल, फलों के बगीचे भी है। जीवन यापन के लिए लोग बागवानी करते हैं तथा प्राप्त फलों को बाज़ारों में बेचकर कुछ आय प्राप्त करते हैं। आजीविका के लिए यहाँ के लोग मछली पालन, मुर्गी पालन, पशु मुर्गी पालन, मधुमक्खी पालन और बकरी व सुअर पालते हैं। दुग्ध उत्पादन के लिए पशुओं को भी पालते हैं। आइए ग्रामीण परिवेश में जीवन यापन कर रहे लोगों से मिले और देखें कि यह, कि हम आजीविका के बारे में क्या सीख सकते हैं। नीचे दिए खाली स्थानों के क्षेत्र के अनुसार आजीविका संबंधित किए जाने वाले कार्यों की सूची तैयार करें। बागवानी, डेयरी, खेती, किसान और मजदूर। ललन एक मध्यम किसान। एक दिन सुकुलपुर गाँव गए, सुकुलपुरा गाँव गए। रा, राजपुर की तरह सुकुलपुरा भी मैदानी गाँव है, लेकिन यहाँ के गाँव में अधिकतर नहरों से सिंचाई होती है। जब सुकुलपुरा पहुँचे तो गेहूँ की कटाई का मौसम शुरू हो चुका था। हमने देखा कि ललन प्रसन्न होकर बोला, आओ पानी पियो। काफ़ी देर बाद इधर उधर आना हुआ? ललन से हमारी अच्छी पहचान थी। हम उसके खेत की ओर चल दिए। खेत में मेड़ की मेड़ पर चलते हुए हम देख हम खेत में लगे फसलों को भी देख रहे थे। गेहूँ के साथ ही अन्य फसल भी घने और अच्छे लग रहे थे। ललन ने बताया कि इस बार अच्छी फसल की उम्मीद है। फसल के लिए इस बार समय पर खाद बीज के लिए पैसों का प्रबंध हो गया है। पैसों के केसीसी की किसान क्रेडिट कार्ड के माध्यम से मिल गया था और वर्षा व नहर की सिंचाई भी समय पर हो गया था। दावा दवा कीटनाशक के प्रयोग के कारण फसल घनी व अच्छी हुई है। ललन के पास पाँच एकड़ ज़मीन है। वह साल में दो फसल को उपजाता है। बरसात के समय धान एवं ठंड ठंड में गेहूँ, चने व दलहनी फसलें उपजाता है। सिंचाई और रासायनिक खाद से उपज फसल बढ़ गई है। ललन, उसकी पत्नी और तीन बच्चे खेत में काम कर रहे थे। उसके अलावा कुछ मजदूर भी थे। ललन पानी पिलाने के बाद पिलाने के बाद पूछा, कहिए आज कैसे आना हुआ? हमने कहा, आपसे मिलने आए थे, आपका काम कैसा चल रहा है? ललन ललन बोला, अभी तो कटाई ही पूरी हुई है। कटनी के बाद किराए के थ्रेसर से मशीन दौनी करानी पड़ेगी। मजदूर की कमी के कारण काम समय पर नहीं हो रहा है और बेचने भी तुरंत जाना है। बुआई, निराई, गुड़ाई के समय ललन जैसे मध्यम किसानों को मजदूर की जरूरत की ज़रूरत नहीं पड़ती, किंतु कटाई के समय वह कुछ मजदूरों की मदद लेता है। कटाई के समय मजदूर भी ब, भी बढ़ जाती है, जिस मज, मजदूरी बढ़ जाती है, जिससे उसके जैसे किसान की ज़रूरत से कम आदमी से काम चलाना पड़ता है। खेती के साथ साथ वह मुर्गी का फार्म भी चलाता है, जिस जिससे होने वाली आय से दैनिक खर्चों को पूरा करने का प्रयास करता है। ललन को बैंक का कर्ज चुकाने के लिए फसल जल्दी बेचनी है, क्योंकि कर्ज नहीं लौटने पर पुनः कर्ज मिलने में परेशानी होगी। ललन जैसे लोगों को थोड़ी सी ज़मीन होती है, इससे परिवार का गुजारा हो जाता है। उन्हें किसी के यहाँ मजदूरी नहीं करनी पड़ती है, परंतु उनके पास इतने पैसे भी नहीं होते कि खाद, बीज, कीटनाशक आदि समय पर खरीद सके। हमने ललन के साथ जाने की आज्ञा मांगी, क्योंकि हमें गाँव के अन्य लोगों से भी मिलना था। कृपा शंकर, एक सीमांत किसान। ललन के घर के पास में ही कृपा शंकर का भी घर है, अतः वह हमें रास्ते में ही मिल गया। वह अपनी फसल बेचकर लौट रहा था। हमें वह अपने घर ले गया। हमने कृपा शंकर से पूछा, आप अपनी फसल इतनी जल्दी क्यों बेच दी? कोई बात थी क्या? अभी तो बाजार भी सस्ता है, अभी बेचने पर दाम कम मिला होगा। सीमांत किसान। कृपा शंकर कुछ देर चुप रहकर फिर गहरी सांस लेते हुए बोला, मुझे नगद पैसों की ज़रूरत है। खेती से साल भर का खर्च नहीं चल पाता। घरेलू खर्च के लिए कर्ज लिया था, उसको देना है, साथ ही अन्य कर्ज भी चुकाना है। कृपा शंकर के पास एक एकड़ ज़मीन है। उसके पास खेती करने के लिए आधुनिक उपकरण नहीं है। उसे अपनी एक एकड़ ज़मीन जोतने के लिए खाद, बीज और कीटनाशक सब कुछ उधार लेना पड़ता है। नहरों से सिंचाई तथा समय पर बारिश होने के कारण वह दो फसल उपजाता है। इस पर उधार चुकाने के लिए वह अपनी फसल जल्दी बेच देता है। पैसे की कमी के कारण वह भाव बढ़ने का इंतजार नहीं करता। खेतों से गुजरते हुए हमने पूछा, इस साल तुम्हारी फसल कैसी हुई है? कृपा शंकर ने कहा, इस साल फसल कम हुआ है क्योंकि जितने पैसे चाहिए थे उतने का कर्ज नहीं मिल पाया। मेरे एक एकड़ ज़मीन में केवल चार क्विंटल ही गेहूँ हुआ है। कृपा शंकर जैसे छोटे सीमांत किसानों को आसानी से कर्ज नहीं मिल पाता है। उन्हें कई बार महाजन या साहूकार से ऊँची ब्याज पर कर्ज लेना पड़ता है। इस कारण फसल कटते ही उसे बेचकर ब्याज समेत लिए गए किसान की रकम को लौटाने की जल्दी होती है। अगर समय पर कर्ज की रकम वापस नहीं की गई तो अत्यधिक ब्याज के कारण कर्ज की रकम वापस कर पाना संभव नहीं होता। उनके पास ज़मीन कम कम होती है, इसलिए आमदनी वैसे ही कम है। ऐसी स्थिति के कारण सीमांत किसान खेती के नए नए तरीकों का उपयोग नहीं कर पाते। कृपा शंकर की परेशानी को हम समझ रहे थे। हमने उनसे पूछा, अब तुम क्या करोगे? साल भर गुजारा कैसे होगा? कृपा शंकर बोला, हम लोग प्रमोद के चावल मिल पर बाकी समय काम करते हैं। आसपास के गाँव से चावल खरीदने में मदद करते हैं। कृपा शंकर के पास दो गाय एक भैंसे भी है, जिसका दूध वह दुकानदारों एवं सहकारी समिति में बेचता है, जिसके जिससे कुछ आय प्राप्त हो जाता है। कृपा कृपा शंकर सीमांत किसान है। उस उसे उन्हें अपनी ज़मीन से साल भर खाने के लिए अनाज नहीं हो पाता है। उन्हें दू दूसरे के खेतों भी में खेती करनी पड़ती है। खेती और घर के खर्चे के लिए उन्हें समय समय पर कर्ज भी लेना पड़ता है। प्रमोद एक बड़ा किसान। प्रमोद सुकुलपुरा गाँव का एक और किसान है। उसके पास खेती के लिए लगभग पंद्रह एकड़ ज़मीन है। ज़मीन पूरी तरह से सिंचित भी है। इस गाँव गाँव में उससे भी बड़े किसान हैं जिनके पास तीस से चालीस एकड़ तक की ज़मीन है। उन्हें खेती से बड़ी मात्रा में उपज मिल जाती है। जब हम प्रमोद से मिले तो वह अपने घर के बाहर खड़े मजदूरों से अपनी ट्रैक्टर ट्रॉली से गेहूँ उतरवा कर घर में रखवा रहा था। नमस्कार कहते हुए उसने पूछा, आप गेहूँ अंदर रखवा रहे हैं, अभी नहीं बेचना है क्या? प्रमोद बोला, अभी बेचकर बेचकर क्या होगा, भाव बहुत गिरा हुआ है। जब कुछ समय बाद भाव बढ़ जाएगा तो बेचा जाएगा। वह पुनः बोला, आप तो जानते हैं कि इस समय गेहूँ कटाई का मौसम है। इस समय बाजार में अत्यधिक मात्रा में फसल आ जाती है, इससे भाव कम मिलता है। प्रमोद को अभी पैसों की ज़रूरत नहीं है, साथ ही उसके पास फसल को रखने के लिए भी घर भी है। इसका इस इस कारण वह भाव बढ़ने का इंतजार कर रहा था। प्रमोद ने हमें चाय नाश्ते के लिए कहा। चाय के साथ साथ ही प्रमोद ने बताया कि मैंने बैंक से लोन लेकर मोटर पंप, थ्रेसर और ट्रैक्टर ट्रॉली जैसी कई चीज़ें खरीदी हैं और इसका लोन भी निश्चित रूप से चुका समय पर चुका दिया है।
इस मशीनों के कारण खेती आसान हो गई है और ट्रैक्टर, थ्रेसर मशीन और हार्वेस्टर। मजदूरी की काफ़ी बचत हुई है, जिससे जिससे पहले की तुलना में बचत थोड़ी और बढ़ गई है। अब बचे पैसों से ज़मीन खरीदने का सोच रहा हूँ। हम जब प्रमोद के यहाँ से चले तो उसके जैसे बड़े किसानों के बारे में सोचने लगे। अपने खेतों की अपने खेतों की कमाई से उसके परिवार का गुजारा अच्छी तरह हो हो जाता है। वह खेती के लिए ज़रूरी सभी चीज़ों के खाद, बीज, दवा कोई कोई कमी नहीं होने देता। इन सब चीज़ों के लिए उसे उधार कर्ज भी नहीं लेना पड़ता है। खेती की कमाई इतना फ़ायदा हो हो जाता हो कि वह नई ज़मीन खरीदने के लिए से लेकर खेती के उपयोग आने वाले अन्य उपकरण खरीदने की सोच पाते हैं। वे सभी कामों के लिए मजदूर रख लेते हैं। उनको, उनके परिवार के अन्य सदस्यों को अपने खेतों में काम करने की ज़रूरत नहीं होती है। बड़े किसान अपने पास एक या दो मजदूर साल भर के लिए रखते हैं। इन्हें हलवाहा कहते हैं। प्रमोद जैसे अन्य बड़े किसान खेती के साथ चावल के मिल भी चलाते हैं। मिल का चावल शहर के बड़े व्यापारियों को बेचते हैं, जिससे उन्हें अच्छी कमाई हो जाती है। वह अपने खेतों में बागवानी भी करता है। संतोष एक कृषक मजदूर कृषक मजदूर खेती का काम नहीं रहने पर ईंट भट्टी में काम करते मजदूर। शुक्लपुरा के के सभी मजदूर काम में लगे हुए थे। हम एक खेत पर पहुँचे जहाँ गेहूँ की कटाई चल रही थी। गेहूँ की कटाई के समय अधिक मजदूर की आवश्यकता होती है। कटाई तुरंत नहीं हो होने पर गेहूँ टूटकर खेतों में गिरने का डर रहता है। वहाँ हमने देखा कि संतोष और उसके जैसे अन्य मजदूर ज़मीन पर बैठकर भोजन कर रहे थे। संतोष जैसे ही मजदूर परिवार जिनके पास बिल्कुल ज़मीन नहीं होती है, कृषक मजदूर कहलाते हैं। ये अपने खेतों से नहीं बल्कि पूरी तरह से दूसरे खेतों पर जीवन यापन करते हैं। हमने संतोष से के काम के बारे में पूछा। अब सिंचाई और फसल की अच्छी स्थिति से काम मिल जाता हो जाता होगा। संतोष ने निराशाजनक भाव से कहा, फसलों की कटाई के समय काम आसानी से मिल जाता है, परंतु साल के बाकी दिनों में हमें मजदूरी कहाँ मिल पाती है। हाँ, बुआई और कटनी के समय अधिक काम मिलता है और बाद में नहीं के बराबर। गाँव में मजदूरी नहीं मिलने पर संतोष पत्नी और बच्चों के साथ पास के शहर में मिट्टी ढोने, बालू ढोने काम की तलाश में गाँव शहर पहुँचे मजदूर। बालू ढोने, पशुपालन तथा निर्माणाधीन मकानों में मजदूरी का काम करता है। संतोष की पत्नी दूसरों के घरों में भी काम करती है। वे लोग गाय तथा भैंस को भी पालते हैं। पिछले वर्ष उसका लड़का जब बीमार हो गया था तो शहर में चिकित्सा कराने के लिए उसे कर्ज लिया था। कर्ज चुकाने के लिए उसे अपनी भैंसों को बेच दिया। कुछ परिवारों को काम नहीं मिलने के कारण दूसरे प्रांतों में जाना पड़ा। ग्रामीण मजदूरों में बहुत कृषक मजदूर होते हैं जो थोड़े पैसे कमाते हैं, जिनसे उनका गुजारा नहीं होता। इन कारण गैर कृषि कार्य जैसे टोकरी, मिट्टी के बर्तन, झाड़ू, ईंट, सूप, पंखा, चटाई आदि बनाकर अपना जीवन यापन करते हैं। गैर कृषि कार्य, हस्तशिल्प हस्तशिल्प, सिलाई का काम, जरी गोटा लगाने का काम, बढ़ई। अभी तक आपने देखा है ग्रामीण क्षेत्रों में लोग कैसे जीवन यापन करते हैं और आजीविका के लिए कितना काम कमा पाते हैं। इस, यह इस बात पर निर्भर करता है कि वे जिस ज़मीन को जोतते हैं वह कैसी है। कई लोग उस ज़मीन पर कृषक मजदूर के रूप में भी निर्भर है। ज़्यादातर किसान अपनी ज़रूरतों को पूरा कर, करने और बाज़ार में बेचने के लिए भी फ़सलें उगाते हैं। कुछ किसानों को अपनी फ़सल उन व्यापारियों को बेचनी पड़ती है जिनसे वे रुपए उधार लेते हैं। इस तरह से, इस, इसी तरह गुजर बसर करने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ परिवार ऐसे हैं जो कारीगर के रूप में बढ़ईगिरी, लोहा, लोहारगिरी, राजमिस्त्री, दर्जी, मिट्टी के बर्तन, खिलौना, दिया, ईंट, टोकरी, सूप, दौरी, पंखा आदि बनाकर आजीविका चलाते हैं। इन हस्त निर्मित सा, सामानों को गाँव में ही बेचकर अपने परिवार का आजीवन यापन करते हैं। गाँव में कुछ परिवार हाथ से कंबल, लोई, चादर व कपड़ों पर जरी एवं गोटा लगाने का भी काम करते हैं। साइकिल मरम्मत की दुकान, राशन की दुकान और अनाज का व्यापार करने के अलावा इन ग्रामीण क्षेत्रों के लोग जीवन यापन के लिए शिक्षक, कर्मचारी, आंगनबाड़ी सेविका, डॉक्टर, नर्स, डाकिया के रूप में भी कार्य करते हैं। अभ्यास।